Hello and welcome to Angreji ki patshala. और आज हम करेंगे NCERT tenth class की इंग्लिश का जो हमारी बहुत ही बढ़िया एक लेसन है, lesson number four, L four में from the diary of Anne Frank. तो यहाँ पर देखिए सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है डायरी, जहाँ से ये पाठ हमारा लिया गया है। ये डायरी किसकी है, कैसे है, तो डायरी के बारे में चार चीज़ें बहुत यहाँ पर महत्वपूर्ण हो जाती हैं। पहली तो ये कि अब ये डायरी थी तो इसमें से ये पाठ ले लिया, अगर डायरी ही ना होती तो क्या होता, ना होता बांस और ना ही बजती बांसुरी। दूसरी चीज़, दूसरी चीज़ ये थी कि ये जो डायरी है ये उसे कब मिली, कहाँ मिली, और इसका आंसर है कि ये डायरी उसे बर्थडे प्रेजेंट के रूप में मिली थी, बर्थडे पर मिली, इसलिए इसका महत्व और भी बढ़ जाता है। तीसरी महत्वपूर्ण चीज़ ये है कि इस डायरी को वो अपना फ्रेंड समझती थी, दोस्त समझती थी, इसके साथ अपने मन की बातें साझा किया करती थी। कौन? Anne Frank. Anne Frank मात्र तेरह वर्ष की छोटी सी बच्ची है जिसके परिवार को बहुत कष्ट सहना पड़ता है। कष्ट किस चीज़ का? कि जो सेकेंड वर्ल्ड वार थी, आप लोगों को थोड़ा सा बैकग्राउंड का पता होना चाहिए। सेकेंड वर्ल्ड वार जो थी उसमें इसके परिवार को छिपना पड़ता है दुश्मन के सैनिकों से, क्योंकि जो जर्मनी में शासक था हिटलर, जिन लोगों को ये कहानी पता है वर्ल्ड वार की, वो थोड़ा सा फॉरवर्ड करके आगे से लेसन देख लें, बाकी जिन बच्चों को नहीं पता उनके लिए हम कंटिन्यू करेंगे। हिटलर जो है वो एक तानाशाह शासक के रूप में जाना जाता है और वो उसने क्या किया, जर्मनी में वो राज करता था और जब जर्मनी पूरे वर्ल्ड पर, पूरे संसार पर कब्जा करने जा रहा था तो उसने कैंप लगा रखे थे। उन कैंपों में दुश्मन के लोगों को इकट्ठा करता और उन्हें जो है एक ही बात की जैसे बार-बार रट लगा करके उनका ब्रेन वॉश किया जाता था, उनके दिमाग पर असर डाला जाता था और उनको हिप्नोटाइज भी हम कह सकते थे कि हिप्नोटाइज करते थे, अपनी बातें मनवाते थे। इस तरह के कैंप्स को हम कहते हैं कंसंट्रेशन कैंप। इस तरह के कैंप वो चलाता था। तो इस तरह के कैंप्स से बचने के लिए, यातनाओं से बचने के लिए वो अकेले भी पड़ जाते हैं, तो ये डायरी उसकी दोस्त बन जाती है। यहाँ तक कि उसने अपनी डायरी का नाम भी रखा था K I double T Y Kitty, Kitty उसकी दोस्त डायरी। और देखिए, और मेन चीज़ क्या थी कि इस डायरी में जो उसने पहली बार लिखा, डायरी राइटिंग क्या होता है बच्चों, कि आप जब किसी दिन की कोई विशेष घटना लिखते हो तो एक तो इससे आपके राइटिंग स्किल्स इंप्रूव होते हैं। इस पाठ में बताएंगे कैसे राइटिंग स्किल इंप्रूव हुए। दूसरा, इसने डायरी में लिख रखा था 20 जून और वर्ल्ड वार के आसपास की डेट है 1942। अपने इंडिया में तो 1942 पे भारत छोड़ो आंदोलन बनाया गया था और 1942 में ही एक मूवी भी है अनिल कपूर की 1942 अ लव स्टोरी। तो 1942 तो याद रहेगा हमें, सिर्फ 20 और जून, जून होता है साल के बिल्कुल बीच में, छठा महीना, तो इसमें भी कोई दिक्कत नहीं आएगी। और 20 10 20 सिंपल सा है। पहली डेट लिखी है 20 जून 1942 और फिर उसने अपनी डायरी लिखना शुरू की है। इस डायरी से हमें उनके जीवन की, उनके किनके, एनी फ्रैंक जो वास्तव में एक बहुत बढ़िया लेखिका भी रही हैं, उनके जीवन की बहुत सारी बातों का हमें इससे पता चलता है। This is a photo as I would wish myself to look all the time. और देखिए कितनी प्यारी सी बच्ची है। उस समय एज हमने बात की 13 साल की थी। तो और दूसरी चीज़ और देखिए कि then I would maybe have a chance to come to Hollywood. इतनी सुंदर लड़की है कि अगर ये बड़ी हो जाती तो ये ज़रूर हॉलीवुड में फिल्में बना रही होती। और ये फ़ोटो है द, ये एनी फ्रैंक ने लिखा है 10 अक्टूबर 1942 को। वही जून में डायरी शुरू की थी तो उसके 4 महीने बाद 10 अक्टूबर को इसने लिखा। मीन्स इनके लाइफ की जो भी बात आपको मिलेगी डायरी से ही मिलेगी। अब देखिए जर्मन, इनके लाइफ के बारे में बता रहे हैं। जर्मन बॉर्न, इनका जन्म जो है वो जर्मनी में हुआ, लेकिन ये वास्तव में एक जूइश थी, यहूदी परिवार से संबंध रखती थी। देखिए हम भारत में रहते हैं, हमें हिंदू मुस्लिम संघर्ष भी हम कह सकते हैं, हिंदू मुस्लिमों की दुश्मनी भी कह सकते हैं, और कुछ लोगों में तो हिंदू मुस्लिम भाईचारा भी होता है। हर तरह की चीज़ें आती हैं जब हम जाति, धर्म या रंग भेद आदि नीति, जैसे आपने टेंथ में अपार्थाइड पढ़ा था, रंग भेद नीति अफ्रीका के गोरे और काले लोगों की, तो यहाँ पर जो है वो धार्मिक उन्माद की बात है, रिलीजियस डिफरेंसेस की बात है। यहूदी थी लेकिन जन्म हुआ था जर्मनी में। Who wrote while in hiding, hiding means छुपा हुआ था, with her family and four friends in Amsterdam. Amsterdam दुनिया की सबसे सुंदर जगह है, लेकिन वहाँ पर भी इनको छुपना पड़ा था। During the German occupation of the Netherlands, जब जर्मनी ने नीदरलैंड पर कब्जा कर लिया था। वर्ल्ड मैप हम पिछले लेक्चर में देख चुके हैं, Germany, Netherland, Poland, Holland, France, ये सब यूरोप के पश्चिमी किनारे पर समुंदर की तरफ हैं। इनके थोड़ा सा ऊपर इंग्लैंड है। Her family had moved to Amsterdam after the Nazis gained power in Germany, क्योंकि जर्मनी में जब कब्जा हो गया था नाजी लोगों का और हिटलर के लोगों का, तो इन्होंने नीदरलैंड में शरण ली, लेकिन जर्मनी के सैनिक वहाँ तक भी पहुँच गए, नीदरलैंड तक भी पहुँच गए। As persecutions against the Jewish population, और यहूदी लोगों के खिलाफ तो इनका अंदर काफ़ी बढ़ गया था आक्रोश। The family went into hiding, छुप गई जुलाई 1942। अब देखिए, जून में तो बेचारी को जन्मदिन का उपहार मिला था, अगले ही महीने इन्हें छुप छुप कर फिरना पड़ रहा है। Hidden room in her father's Otto Frank's office building, और पिता के ऑफिस की बिल्डिंग में ही ये छुपे हुए थे। आजकल देखिए आप और हम कोरोना के कारण अपने ही घर में छुपे हुए हैं, फिर भी लाइफ थोड़ा सा मुश्किल हो गई है। और जब किसी को ऑफिस की बिल्डिंग में छुपना पड़े, रहने का ठिकाना नहीं, खाने का ठिकाना नहीं, और देखिए after two years in hiding, दो साल तक छुपे रहे, द ग्रुप वाज बिट्रेड, किसी ने इनको धोखा दे दिया, बिट्रे दे दिया, and transported to the concentration camp system where Annie died. ये बेचारी छोटी सी लड़की तो उस शिविर की यातनाओं को सहन भी नहीं कर पाई और मर गई। Of typhus in Bergen Belsen within days of her sister Margot Frank. अपनी सिस्टर के कुछ ही दिनों के बाद इनकी भी डेथ हो गई। Her father Otto, the only survivor of the group, पूरे ग्रुप में सभी लोग एक एक करके वहाँ मर गए, सिर्फ इनके पिता Otto Frank, O double T O, Otto. देखिए पहला नाम आया था एनी फ्रैंक, जिसने ये डायरी लिखी है, जिनका ये पाठ है, बहुत ही बढ़िया लेखिका हमारी रही हैं। दूसरे उनके पिताजी ऑटो फ्रैंक।
केवल वो इस शिविर की यातनाओं और इन बीमारियों से बच पाते हैं। Returned to Amsterdam after the war ended, लड़ाई ख़त्म हो जाती है, जर्मनी और जापान हार जाते हैं। हारते भी कब हैं? जब जापान पर एटम बॉम्ब गिराए जाते हैं दो लगातार, हिरोशिमा और नागासाकी पर 1945 में। देखिए 1942 की बात है, दो साल ये छिपे रहे, 1944 फिर इनको उस शिविर, यातना शिविर में भेज दिया गया, कुछ दिन वहाँ रहे। 1945 में एटम बॉम्ब्स गिरे, उसके बाद ये लोग हारे, तो फिर इनके पिता वापस एम्स्टर्डम में आ जाते हैं। आगे देखते हैं क्या होता है। To find that her diary had been saved, और इन्हें पता लगता है कि इनकी बेटी की डायरी अभी भी एम्स्टर्डम में सुरक्षित थी। Convinced that it was a unique record, और इन्हें पक्का विश्वास था कि ये तो एक बहुत ही बढ़िया गाथा रहेगी, इसमें रिकॉर्ड्स होंगे, बहुत सारी चीज़ें होंगी। He took action to have it published in English under the name the diary of a young girl. Annie नाम रखने के बजाय उन्होंने लिख दिया कि एक जवान लड़की की डायरी। और फिर देखते हैं इस डायरी में क्या-क्या होता है। यही सब कहानी इस पाठ की बताई गई है। बड़ी ही मर्म स्पर्शी, हृदय स्पर्शी कहानी है। और इस छोटी सी लड़की के देखिए, जो स्कूल की लड़की है, वो कितना अच्छा लिखती है, उसकी प्रतिभा का आकलन आप देख सकते हैं। The diary was given to Anne Frank for her thirteenth birthday. जब वो अपना तेरहवां जन्मदिन मना रही थी तो उसे गिफ्ट किया गया था। And chronicles the events of her life, और इसमें क्रॉनिकल बिल्कुल सीरीज से इवेंट उसके जीवन के अक्षर लिखे हुए हैं, from 12 June 1942 until the final entry of 1 August उन्नीस नाइनटीन फोर्टी फोर, उन्नीस सौ चवालीस में जब इनकी डेथ हुई। 12 जून से और 1 अगस्त तक की सारी बातें इसमें लिखी हुई हैं। अ, हमने पीछे 20 कर दिया था, 20 जून पता नहीं कहाँ से वो डेट आ गई थी। अब इस लेसन के अकॉर्डिंग आप देखिए 20 का हम एडिट करेंगे, 12 जून और भी आसान हो जाएगा, छठा महीना 12 तारीख और 1942, और फिर <clears throat> 1944 तक इसमें लिखा हुआ है। आगे देखते हैं। It was eventually translated from its original Dutch.
डच से इसको कई भाषाओं में ट्रांसलेट किया गया and became one of the world's most widely read books, और संसार की बहुत ज़्यादा पढ़ी जाने वाली बुक्स में इसका नाम लिखा गया। Have also been several films, बहुत सारी फिल्में इस पर बनाई गई हैं। टेलीविज़न की फिल्में भी, थिएटर की फिल्में भी, मल्टीप्लेक्स भी आ गए हैं आजकल तो, मॉल्स आ गए हैं, एंड इवन एन ओपेरा, और एक जैसे हमारे यहाँ ड्रामे होते हैं, जैसे हमारे यहाँ सांग होता है, ऐसे ही इंग्लैंड में, यूरोप में ओपेरा किया जाता है, ओपन स्टेज पर परफॉर्म किए जाते हैं, बेस्ड ऑन द डायरी, इसी डायरी के आधार पर। Described as the work of mature and insightful mind, इससे पता चलता है कि एज बेशक कम हो लेकिन उसका जो दिमाग था वो बिल्कुल परिपक्व था, बिल्कुल इंसाइटफुल था, आगे की वो देख सकती थी, भविष्य के बारे में भी वो जा देख सकती थी और कुछ ऐसी बातें उन्होंने लिखी जो निकट भविष्य में सच हुई। The diary provides an intimate examination of daily life under Nazi occupation, और किस तरह से नाजियों के कब्जे में लोगों का दैनिक जीवन प्रभावित हुआ था उसका भी ये एक डॉक्यूमेंट बन जाती है। Anne Frank has become one of the most renowned and discussed of the Holocaust victims. Victims जो लोग उस समय शिकार हुए थे, उन शिकारों, शिकार लोगों की कहानियों के बारे में सबसे बढ़िया एनी फ्रैंक के द्वारा लिखा गया है। और देखिए ये एक थोड़ा सा डिफरेंस उन्होंने दिया है कि, कि जर्नल क्या होता है, डायरी क्या होती है, लॉग क्या होता है, मेमोयर्स क्या होता है। किसी भी आदमी के पर्सनल जीवन के बारे में जो चीज़ें लिखी जाती हैं, एक्सपीरियंस के बारे में लिखी जाती हैं, उसे मेमोयर्स भी कहते हैं। मेमोरी शब्द से बना है यादें, सब कुछ चला जाता है, बस यादें, बस यादें, बस यादें रह जाती हैं। A written record of events with time and date, time भी होता है, डेट भी होता है, यूजली ऑफिशियल, और ये ऑफिशियल यूज में भी हम इनको कर सकते हैं। ये होता है मेमोयर्स। लॉग देखिए क्या होता है, लॉग होता है अ फुल डिटेल किस चीज़ का, रिकॉर्ड ऑफ पर्सन हो गया, हो गया, हो गया, हो गया, one two three four, memory ये हो गया, डेट के साथ लिखी हुई, लॉग हो गया किसी पर्सन का रिकॉर्ड। डायरी देखिए, a full record of journey, a period of time और an event written every day. अगर हर रोज लिखा गया है तो वो डायरी बन जाती है, और अगर पुरानी बात को याद करके लिखा जाए तो वो मेमोरी बन जाती है। अब बचा केवल एक जर्नल। जर्नल जो है वो एक बुक होती है विद अ सेपरेट स्पेस और a page for each day, हर दिन के लिए अलग पेज उसमें होता है।
In which you write down your thoughts and feelings और what has happened on that day, जिसमें कुछ खास बातें किसी विशेष दिन के बारे में लिखी जाती हैं। Here are some entries from personal records. देखिए इसमें टाइम के साथ साढ़े दस बजे, एक बजे, पाँच बजे क्या हुआ ये लिखा हुआ है, और भी बहुत सारी चीज़ें इस तरह की इसमें दी हुई हैं। ये आप एक बार पढ़ लें और यहाँ से हमारा पाठ शुरू होता है। Let us begin our story. Writing in a diary is a really strange experience for someone like me. वो लिखती हैं कि मेरे जैसी लड़की के लिए डायरी में लिखना एक नया, एक विशेष, एक अजीब अनुभव की तरह है। Not only because I have never written anything, इसलिए नहीं कि पहले कभी नहीं लिखा, but also because it seems to me that later on neither I nor anyone else will be interested in the musings of a 13-year-old school girl. कि कुछ दिनों के बाद कोई भी इस तेरह साल की लड़की की बातों को ना कोई सुनेगा ना कोई ध्यान देगा। और वास्तविकता भी यही है। अगर इनकी मृत्यु नहीं हुई होती विश्व युद्ध के दौरान बुरी स्थितियों में, तो शायद इसकी डायरी को कोई पढ़ता भी नहीं। लेकिन देखिए मृत्यु के बाद भी फेमस हो गई। अगर इसने डायरी ना लिखी होती तो सारी की सारी इसकी बातें इनकी लाइफ के साथ ही समाप्त हो गई होती। I have an even greater need to get all kind of things off my chest. और मेरी छाती पर जो बोझ था, मेरे दिल पर जो बोझ था, मेरे अंदर जो घटनाएँ थी, उन सब के बारे में भी बताने का ये एक बहुत ही बढ़िया तरीका था। और एक बहुत ही फेमस इनका डायलॉग है, आइए देखते हैं। Paper has more patience than people. और ये क्या कहती हैं कि देखिए जो कागज है, कागज में बहुत ज़्यादा शांति होती है, पेशेंस होती है देन पीपल। आप अपने मन की बात लोगों को बताने लग जाइए, शायद ही किसी के पास सुनने का समय हो, लेकिन आप कागज पर कुछ भी लिख दीजिए, कागज कभी मना नहीं करता। Paper has more patience than people. I thought of this saying on one of those days when I was feeling a little depressed. मैं जिस दिन उदास होती थी उस दिन मैं ऐसा लिख पाती थी। And was sitting at home, घर बैठी थी, with my chin in my hands, मेरे दोनों हाथ मेरी ठोड़ी पर थे और मैं थॉटफुल जेस्चर में, मैं सोचने के अंदाज में बैठी थी। बोर्ड, बिल्कुल बोर हो रही थी, एंड लिस्टलेस, मेरे पास करने के लिए कुछ भी नहीं था। Wondering whether to stay in और गो आउट, मुझे तो यही नहीं पता था कि मैं घर के अंदर बैठी रहूँ या मैं बाहर चली जाऊँ। I finally stayed where I was, और मैं जहाँ बैठी थी वहीं बैठी रही, वहीं स्टे किया।
Brooding, yes, paper does have more patience. और फिर मैंने अपनी सारी बात कागज़ पे लिख दी। And since I am not planning to let anyone else read this, और मेरी तो योजना ये थी कि मेरी डायरी कोई भी ना पढ़े और ना ही किसी ने पढ़ी। मेरी मृत्यु के बाद पिताजी ने जब इसे पब्लिश कराया तब जाके ये फेमस हुई। Stiff backed notebook grandly referred to as a diary, और इसे तो डायरी ही कहा गया। वैसे ये मेरी एक नोटबुक थी, मेरे लिखने का काम था। Unless I should ever find a real friend, जब तक कि मुझे कोई सच्चा दोस्त ना मिल जाता, मैं अपनी नोटबुक में कुछ नोट करती रहती। It probably won't make a bit of difference, और इससे किसी को कोई फ़र्क भी नहीं पड़ता था। बिट ऑफ डिफरेंस, थोड़ा सा भी किसी पर कोई असर इस चीज़ का नहीं होने वाला था। Now I am back it to the point that prompted me to keep a diary in the first place. और अब मैं ऐसी जगह पर पहुंच गई थी कि मुझे डायरी जो है वो सबसे ऊपर, सबसे अच्छी बना करके रखनी थी। I do not have a friend, क्योंकि मेरा और कोई दोस्त नहीं था, तो मेरे लिए सबसे ऊपर फर्स्ट प्लेस, एक नंबर पर सबसे महत्वपूर्ण जो है मेरे लिए वो मेरी डायरी बन जाती है। Let me put it more clearly, मैं और स्पष्ट रूप से आपको बताती हूँ। Since no one will believe that a thirteen year old girl is completely alone, कोई भी विश्वास नहीं करेगा कि एक तेरह साल की लड़की अकेली रह सकती है, क्योंकि छोटे बच्चों के तो दोस्त भी बहुत होते हैं। स्टापू खेलना और दूसरे गेम्स खेलना, गली में घूमना फिरना, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। एंड I am not, और मैं भी नहीं हूँ। I have loving parents, बहुत प्यारे मेरे पिता हैं, माता हैं। And a sixteen year old sister, मेरे से तीन साल बड़ी एक सोलह साल की मेरी एक बहन भी है। And these are about, there are about thirty people I can call friends, लगभग तीस लोग हैं जिन्हें मैं अपने दोस्त कह सकती हूँ। I have a family, loving aunts and a good home. अरे सब कुछ तो है मेरे पास। No, on the surface I seem to have everything, देखने में तो ये सब कुछ मेरे पास है, except my one true friend, केवल एक ही सच्चा दोस्त है। All I think about when I am with friends is having a good time. I cannot bring myself to talk about anything but ordinary everyday things. और फ्रेंड्स हैं, अच्छा समय है और ऑर्डिनरी हर रोज़ को सामान्य बातें जो हैं घटती हैं, वही चीज़ें मेरे साथ भी घट रही हैं। We do not seem to be able to get any closer and that is the problem. हम ज़्यादा निकट नहीं आ सकते, यही प्रॉब्लम है। Maybe it is my fault that we do not confide in each other. और शायद ये मेरी ही समस्या है कि मैं दूसरों पर बहुत ज़्यादा विश्वास नहीं करती। In any case that is just how things are. लेकिन वास्तविकता यही है, ऐसी ही सब चीज़ें हैं। एंड अनफॉर्चुनेटली, दुर्भाग्यवश, they are not liable to change. इन्हें कोई परिवर्तन भी नहीं कर सकता। This is why I have started a diary. इसीलिए मैंने डायरी लिखना शुरू किया है। To enhance the image of this long awaited friend in my imagination. और मेरे सपनों में यही मेरी बहुत लॉन्ग अवेटेड, लंबे समय से जिसका मैं इंतज़ार करती थी, वो दोस्त मेरी डायरी बन गई है। I do not want to jot down the facts in this diary the way most people would do. बहुत से लोग बड़ी बेकार सी डायरी लिखते हैं, डेट लिख दी, जैसे आज की डेट, ए, कोई भी डेट लिख दी, एक जनवरी दो हज़ार बीस अभी हम चल रहे हैं तो दो हज़ार बीस का पहली जनवरी की ही हम बात कर लेते हैं, या एक अप्रैल की हम बात कर लेते हैं, या अभी जैसे मई की बात चल रही है तो एक मई हम कर लेते हैं। एक मई लिखा और कुछ भी लिख दिया। ये है सिंपल डायरी राइटिंग, लेकिन इसके अंदर बहुत गहरी प्रतिभा थी, इसलिए मैंने दूसरे लोगों से अलग तरह से लिखने की कोशिश की। But I want the diary to be my friend, क्योंकि मैं तो इसे अपना दोस्त बनाना चाहती थी। And I am going to call this friend Kitty. मैंने इसका नाम रखा किटी। आगे देखते हैं, पेज हमारा कंप्लीट हो गया। सेकंड पेज पे देखते हैं कि राइटर हमें क्या कहना चाहते हैं। Since no one would understand, बहुत से लोग हमारी बात को नहीं समझ पाएंगे, a word of my stories to Kitty, <clears throat> क्योंकि मैं किटी को दोस्त मानती हूँ, उससे बातें करती हूँ, और ये एक डायलॉग के वे में दो लोगों के बीच जब बात होती है तो मैंने डायलॉग के रूप में लिखी है, एक कम्युनिकेशन के रूप में लिखी है। <clears throat> I would it, uh, I had better provide a brief sketch of my life. मैंने अपने जीवन के बारे में लिखा है। Much as I dislike doing so, लेकिन मैं ये लाइक नहीं करती थी।
My father the most adorable father, मेरे पिता जो दुनिया के बहुत अच्छे पिताओं में से एक हैं। I have ever seen, मैंने जब जितनों को भी देखा है आस पड़ोस में, दूसरे बच्चों के पिता भी देखे हैं और सुना भी है, उन सब में सबसे बढ़िया। Didn't marry my mother until he was thirty six and she was twenty five. पिताजी छत्तीस वर्ष के थे शादी के समय और मेरी माँ पच्चीस साल की थी। पूरा ग्यारह साल का अंतर, एक एक ग्यारह। My sister Margot was born in Frankfurt in Germany in 1926. 1926 में मेरी बहन का जन्म हुआ। देख लीजिए बिल्कुल 26 में आप 16 जो ऐड करेंगे, क्योंकि वो 16 साल की थी, तो 1942 आ जाता है, जब वर्ल्ड वार की बात जो ये बता रहे थे। I was born on 12 June 1929 और मैं उससे क्योंकि तीन साल छोटी थी तो उन्नीस सौ उनतीस में मेरा जन्म होता है। हम इस चीज़ को एज अ टाइम लाइन भी कर सकते हैं। देखिए ये हो गया टाइम की लाइन। एक तो इसमें महत्वपूर्ण चीज़ है 1942 जब विश्व युद्ध चल रहा था, वो भी दूसरा, और इससे 16 साल पहले 1926 में इसकी बहन का जन्म हुआ, उन्नीस सौ उनतीस में एनी फ्रैंक का जन्म हुआ, और इन्होंने जो है वो 26 हो गया, उनतीस हो गया। और हम देखते हैं आगे, देखते हैं। I lived in Frankfurt, Frankfurt में ही हम रह रहे थे until I was four, means चार साल ऐड कर लीजिए, 1933 तक ये लोग फ्रैंकफर्ट में ही रहते रहे। My father emigrated to Holland, फिर हम हॉलैंड चले गए इन 1933, ये 33 आई गया हमारा, हमने पहले ही ऐड कर लिया था। My mother Edith Hollander Frank, देखिए पूरा नाम याद नहीं रहता तो आप बीच में से हॉलैंडर आप यहाँ से निकाल सकते हैं, आप इसको छोटे नाम के रूप में एडिथ भी कर सकते हैं, क्योंकि देखिए फ्रैंक तो पूरा परिवार है ही। हमने सबसे पहले नाम किया था एनी फ्रैंक का, उसके बाद इनके पिता का नाम आया ऑटो फ्रैंक, और अब इनकी मदर का नाम आ गया है एडिथ फ्रैंक। बीच में इनकी सिस्टर का नाम आया है, सिस्टर का नाम मार्गोट आ चुका है, ये रहा मार्गोट। तो पूरा परिवार धीरे धीरे कंप्लीट होता जा रहा है। हॉलैंड जब ये चले गए, सितंबर की बात है। I was sent to Aachen to stay with our grandmother, मुझे दादी के पास छोड़ दिया गया। Margot went to Holland in December And I followed in February. दो महीने के बाद मैं दादी से अपने माता पिता के पास पहुँच गई, क्योंकि देखिए नए देश में नए शहर में जाते हैं तो वहाँ रहने के लिए, सेटल होने के लिए टाइम तो चाहिए फैमिली को। When I was plunked down on the table as a birthday present for Margot, और मुझे वहाँ पर एक बर्थडे प्रेजेंट के रूप में बुलाया गया था। मेरी बहन का बर्थडे था और उस बर्थडे वाले दिन मुझे बुलाया गया हॉलैंड में और मार्गोट को गिफ्ट दिया गया कि ये लो तुम्हारी छोटी बहन तुम्हारे जन्मदिन पर तुमसे मिलने आई है। देखिए ये क्वेश्चन बन जाता है क्योंकि डायरी का पार्ट है, तो डायरी किसको गिफ्ट मिली? एनी फ्रैंक को। कब मिली? बर्थडे पर। तो इसकी बड़ी सिस्टर मार्गोट, मार्गोट को बर्थडे पे क्या मिला? पूरी की पूरी बेबी डॉल। लड़की को ही बुला लिया अपनी माँ यानी कि इनकी दादी के पास से इनके माता पिता ने, पेरेंट्स ने, और बड़ी बहन को गिफ्ट में कहा लो तुम्हारे साथ खेलने के लिए तुम्हारी बहन गाँव से या पुराने शहर से वापस आई है। I stayed there until I was six, और छः साल की होते, होने तक मैं वहीं रुकी। At which time I started in the first form. In the sixth form my teacher was Mrs Kuperus. वहाँ पे पहली कक्षा में छोड़ा गया मुझे। उसके बाद फिर मैं जैसे जैसे छठी में पहुँचती हूँ तो वहाँ पर मैं, हमारी हेड मिस्ट्रेस थी Mrs Kuperus. At the end of the year we were both in tears as we said a heartbreaking farewell. और मैं अपनी टीचर के साथ इतनी घुल मिल गई थी कि जब हम दोनों को अलग किया गया तो टीयर्स, हम दोनों की आँखों में आँसू थे। हेडमिस्ट्रेस मुझे देखकर रो रही थी और मैं अपनी हेडमिस्ट्रेस को देखकर रो रही थी। इतना ज़्यादा लगाव अपने टीचर के साथ, कुपरस के साथ उनको हो गया था, Mrs Kuperus. In the summer of 1941 की बात है, grandma fell ill and had to have an operation. दादी का ऑपरेशन हुआ। So my birthday passed with little celebration, और हम ज़्यादा सेलिब्रेट नहीं कर पाए और मेरा बर्थडे ऐसे ही चला गया। Grandma died in January 1942। जनवरी में नए साल की शुरुआत में ही दादी माँ गुजर गई। No one knows how often I think of her and still love her. और मेरा तो दादी से विशेष लगाव था। This birthday celebration in 1942 was intended to make up for the other. और ये जो सेलिब्रेशन था 1942 में बर्थडे का, ये 1941 में जो बर्थडे नहीं मनाया गया था उसको भी मेकअप पूरा करने के लिए किया गया था। And grandma's candle was lit along with the rest, और दादी माँ की याद में भी एक मोमबत्ती जलाई गई थी। The four of us are still doing well, हम चारों अब भी अच्छा कर रहे थे। And that brings me to the present date of, ये आ गई 20 जून 1942, जो हमने बिल्कुल स्टार्टिंग में 20 जून की बात की थी। सब कुछ अच्छा चलता रहा। And the solemn dedication of my diary, और मैं अपनी डायरी में लिखती रही। आगे देखते हैं राइटर क्या कहते हैं। नेक्स्ट पेज आ गया है और ये देखिए, जैसा कि हमने बात भी की थी कि पहली एंट्री डायरी में 20 जून की थी और राइटरेस लिखती है हमारी कि सैटरडे का दिन था, शनिवार का दिन था। डियरेस्ट किटी, और मेरी सबसे ज़्यादा प्यारी दोस्त किटी। अब देखिए 20 जून से पहले भी 12 जून की भी बात आई थी, तो वो नोटबुक में भी लिखती रहती थी। अब डायरी मिल गई है तो डायरी में लिख रही है। Our entire class is quaking in its boots, वो अपने जूते पहनकर और किस प्रकार से सारी की सारी क्लास क्वैक क्वैक कर रही थी। The reason of course is the forthcoming meeting in which the teachers decide who will move up to the next form. सारे एडिया उठा उठा कर इंतजार कर रहे थे, बाट देख रहे थे कि कौन अगली कक्षा में जाएगा, ये, ये डिसाइड कौन करेंगे, teacher. And who will be kept back, कौन वापस रहेगा। Half the class is making bets, आपस में शर्तें लगाई जा रही थी, बेट कर रहे थे लोग। G N good noon and I laugh ourselves silly at the two boys behind us C N. ये नाम है जी एन सी एन, नाम निकाल रखे उन्होंने। And Jacques who have stocked their entire holiday savings on their bet. और ये तो ऐसे शरारती बच्चे थे कि छुट्टियों में जितने भी इन्होंने पैसे बचाए थे वो सारे के सारे शर्त में लगा दिए। From morning to night it's you are going to pass. हर कोई सुबह से रात तक यही कह रहा था कि तुम पास हो जाओगे। नो I am not, दूसरा कहेगा मैं नहीं होता। यस you are, हाँ हो जाओगे। नो I am not, नहीं होंगे। Even G's pleading glances and my angry outburst can't calm them down. कोई भी गुस्सा करो, कुछ करो, देखते रहो, कोई उनको चुप नहीं करा सकता था। If you ask me there are so many dummies that about a quarter of class should be kept back. बहुत सारे बच्चे तो डमी थे, नकली थे, बिल्कुल कठपुतलियों की तरह थे।
और कितना, a quarter of a class, एक बटे चार। पूरी क्लास में अगर परसेंटेज हम निकालें तो 25% बच्चे तो ऐसे थे जिन्हें पास होने का कोई हक ही नहीं था, पढ़ाई ही नहीं की, पास कहाँ से होंगे। But teachers are most unpredictable creatures on the earth, ये कहते हैं। लेकिन अध्यापक जो हैं, कोई नहीं कह सकता कि टीचर क्या कहने जा रहा है, क्या सुनने जा रहा है। ये तो इस धरती के सबसे ज़्यादा अनप्रिडिक्टेबल, जिनको पहले से प्रिडिक्ट ही नहीं किया जा सकता, जिनके बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता, ऐसे जीव हैं धरती के। तो टीचर्स को जीव कहकर संबोधित किया गया है। जीव भी कैसा, जिनके बारे में कोई पहले कुछ नहीं बता सकता। I am not so worried about my girl friends and myself. हमारी हमें कोई चिंता नहीं थी। We will make it. लड़कियां तो पढ़ती हैं, अपने आप पास हो जाएंगी। We will make it. The only subject I am not sure about is math. मुझे तो सिर्फ मैथ पर थोड़ा सा शक था। तो क्वेश्चन बनता है कि सबसे ज़्यादा कमज़ोर एनी किस सब्जेक्ट में थी? वो मैथमेटिक्स में सबसे ज़्यादा कमज़ोर थी। Anyway all we can do is wait. हम तो कुछ कर नहीं सकते। वो एक कहानी भी है कि अगर आप जंगल में जाओगे और सामने से शेर आ जाए तो तुम क्या करोगे? तो जवाब आता है हम क्या करेंगे, जो कुछ करेगा शेर ही करेगा। वही चीज़ यहाँ पर है। बच्चे क्या कर सकते हैं, जो कुछ करेगा टीचर ही करेगा। पास होना फेल होना ये सब जहाँ पनाह के रहमो करम की बात है। टीचर चाहेंगे तो पास करेंगे, टीचर चाहेंगे तो फेल करेंगे, क्योंकि अगर आप कुछ नहीं लिखोगे तो आप तो सामने वाले की दया पर ही निर्भर रह जाते हो। और ये इन्होंने पहले कह दिया कि सभी लड़कियां जो अच्छे से पढ़ती थी उन्हें पास होने में कोई दिक्कत नहीं थी, सिर्फ एक मैथमेटिक्स में थोड़ी सी प्रॉब्लम थी। और लगभग हर लड़की होती है मैथ में, तो लड़कियां जो हैं बहुत ज़्यादा संख्या में लड़कियां मैथ से ही डरती हैं। I get अच्छा, until then we keep telling each other not to lose heart. और हमने सबको कहा दिल छोटा मत करो, all is well, all is well. I get along pretty well with all my teachers. There are nine of them. No teacher थे और केवल एक में ही खतरा था। Seven men and two women. Okay, gender भी बताया। ये देखिए लिखने की कला देखिए, एक एक बात बिल्कुल स्पष्ट रूप से बताई गई है। मिस्टर किसिंग, और ये नाम देखिए मैथ वाले टीचर का नाम है mister Kissing. The old fogey who teaches maths was annoyed with me for ages. ऐसे लगता था कि जन्म जन्म का दुश्मन है ये हमारा मिस्टर, तेरा मेरा जन्म जन्म का बैर और रब्बा खैर। Because, और कारण भी एक ही था, I talked so much, क्योंकि मैं ज़्यादा बोलती थी, कक्षा में बोलती रहती थी। मिस्टर किसिंग को बोलना पसंद नहीं था, तो इसलिए हमारा तो सांप और नेवले वाली दुश्मनी हो गई थी।
आफ्टर सेवरल वार्निंग्स, उन्होंने मुझे चेतावनी भी बहुत दी थी। He assigned me extra homework, extra homework भी दिया था बोलने की सजा के रूप में। An essay on the subject a chatterbox. क्या तू सारा दिन चटर पटर करती रहती है, जा एक चैटर बॉक्स पर प्रस्ताव लिख कर ला। A chatterbox, what can you write about it? लेकिन आप खुद ही बताइए एक चैटर बॉक्स के बारे में आप क्या लिख सकते हैं। I would worry about that later, I decided. मैंने निश्चय किया कि मैं इसके बारे में बाद में चिंता करूंगी। I jotted down the title in my notebook. Diary में, नोटबुक में मैंने अपना होमवर्क लिख लिया। Tucked it in my bag, bag में डाल दिया। And tried to keep quiet, और चुप रहने की मैं कोशिश करती रही। That evening after I had finished the rest of my homework, सारा का सारा होमवर्क पूरा करने के बाद मुझे याद आई ये जो होमवर्क मुझे सजा के रूप में मिला था। The note about the essay caught my eye, मेरी आंखों में आ गया। I began thinking about the subject while chewing the tip of my fountain pen. अपने पेन को मुंह में डालकर सोचती रही, निब को चबाती रही, क्या लिखूं, कैसे लिखूं। और देखिए लिखने का यही बेस्ट तरीका है। आज हम राइटिंग स्किल भी साथ के साथ कर लेते हैं। किसी भी टॉपिक पर जब आपको कुछ भी लिखने के लिए दिया जाता है, आप बैठिए, आप सोचिए, रफ कॉपी में लिखिए कि किन विषयों पर आप लिखना चाहते हैं। एक रफ ड्राफ्ट कीजिए, उस ड्राफ्ट पे उस हेडिंग के बारे में सोचिए कि आप क्या-क्या लिख सकते हैं, और इसी प्रकार धीरे-धीरे आप आगे कुछ लिखने के बारे में सोच सकते हैं। आगे देखते हैं। But that trick was to come up with convincing arguments to prove the necessity of talking. लेकिन मैंने तो जितना भी सोचा, मुझे तो ये लगा कि जैसे बोलना और क्लास में बोलना तो वास्तव में बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। ऐसी बातें ही उसको ध्यान में आई, क्योंकि अगर उसे बोलना बुरा लगता तो वो बोलती ही क्यों। She was fond of talking. और फोटो हमने देखा था, कितनी प्यारी सी, कितनी छोटी सी, कितनी क्यूट सी लड़की है। अगर वो सारा दिन नहीं बोलेगी तो कौन बोलेगा। Suddenly I had an idea, मुझे आइडिया आया। An idea can change our life. I wrote the three pages. ओ तेरी के, एक ऐसे लिखना था लेकिन इसने तो तीन पेज का लिख दिया, क्योंकि राइटिंग स्किल में आप शुरू से ही देख रहे हैं ये माहिर है।
I argued that talking is a student's trait, बात करना तो बच्चों का ही एक गुण है, and that I would do my best to keep it under control, लेकिन मैं अपनी पूरी कोशिश करूँगी कि इसे कक्षा में बोलने पर मैं कंट्रोल कर सकूँ। नेक्स्ट पेज आ गया है। But that I would never be able to cure myself of the habit since my mother talked as much as I did. लेकिन मैं कैसे कंट्रोल करती, क्योर, इलाज नहीं कर पाई इस बीमारी का। क्यों? क्योंकि मैं अपनी माँ पे गई थी और मेरी माँ भी इतना ही बोलती थी जितना मैं बोलती हूँ, if not more, अगर ज़्यादा नहीं। वैसे तो मेरी माँ मेरे से भी ज़्यादा बोलती है, लेकिन ज़्यादा ना कहूँ तो हम माँ बेटी दोनों बोलने में माहिर हैं, हम बराबर बोलते हैं। That there is not much you can do about inherited traits, और जो गुण तुम्हें अपने माता पिता से मिला है, आनुवांशिक गुण जो है, इनहेरिटेड जो ट्रेट्स होते हैं, ट्रेट होता है गुण, इनहेरिटेड जो हम इनहेरिट करते हैं अपने माता पिता से। आपने देखा होगा छोटे से बच्चे जब पैदा होते हैं आपके आस पड़ोस में, आपके घर में, तो लोग कहना शुरू कर देते हैं, अरे इसकी नाक तो माँ पे गई है, इसकी आँख तो माँ पे गई है, इसका मुंह तो पिता पे गया है। These are inherited traits जो आपको जन्म के साथ मिलते हैं, जन्मजात गुण या आनुवांशिक गुण, आपके वंश के साथ गुण। आपने कई बार देखा होगा कि पूरी की पूरी फैमिली में एक जैसे, जैसे अगर किसी की लंबी नाक है तो पूरे परिवार की लंबी नाक, अगर किसी की गोरी स्किन है तो पूरे परिवार की गोरी स्किन। और एक ख़ास मैं किस्सा आपको बताता हूँ, हमारी क्लास में एक बच्चा पढ़ता था, उसकी आंखें ना कैरी थी, ब्राउन आइज थी, बिल्कुल बिल्ली की तरह, तो सारे बच्चों ने उसका नाम बिल्ली निकाल रखा था। एक दिन खेलने के लिए हम उनके घर जाते हैं और कहते, अब असली नाम तो भूल गए, नाम तो हमने बिल्ली निकाल रखा था। घर गए, घर की घंटी बजाई, गेट बजाया, तो सबने मन में प्रार्थना की कि काश बिल्ली ही निकल कर आ जाए, कोई और आ गया तो हम उसे किस नाम से पुकारेंगे। लेकिन हमारी दुआ नहीं सुनी गई। अंदर से उनकी माताजी निकल कर आती हैं, पूछती हैं, हाँ भाई किसको चाहिए, कौन चाहिए, किससे मिलना है। सारे बच्चे चुप। जब उन्होंने ना डांटने की बात कही तो एक बच्चा हिम्मत करके बोला कि आंटी जी मुझे बिल्ली से मिलना है। अब आंटी हैरान, तीन उनके बेटे थे, तीनों के तीनों की आंखें जो थी वो ब्राउन थी और तीनों बच्चों के दोस्त उन तीनों को बिल्ली कहते थे। और यहाँ तक कि उनके पिता की आंख भी ब्राउन ही थी, उनके पिता के दोस्त उनको भी बिल्ली कहते थे। तो आंटी कहती है, बेटा इस घर में तो चार चार बिल्लियां हैं, तुम्हें कौन से वाली बिल्ली चाहिए?
It happens when we are talking about inherited traits. Mister Kissing had a good laugh at my arguments. अब मिस्टर किसिंग ने मेरा प्रस्ताव पढ़ा और जो मैंने बातें बताई थी, जो मैंने आर्ग्यूमेंट्स दिए, जो दलीलें दी, जैसे कि कोई सदा हुआ वकील देता है, तो उन दलीलों पर मेरे जो रीजंस थे, मैंने जो कारण बताए थे, वो मिस्टर गैसिंग को भी पसंद आए और वो हंसने लगे। But when I proceeded to talk my way, लेकिन मैं कंट्रोल नहीं कर पाई, मैंने प्रोसीड किया आगे भी बोलना थ्रू द नेक्स्ट लेसन, अगले लेसन में भी मैं ऐसे ही बोलती रही। He assigned me a second essay, तो मुझे दूसरी सजा मिली, दूसरा प्रस्ताव लिखने को मिला। This time I was supposed to be an on an incorrigible chatterbox. प्रस्ताव तो चैटर बॉक्स पर ही था, लेकिन वो चैटर बॉक्स चटर पटर करने वाला वो डिब्बा जो कभी सुधारा ना जा सके, इनकोरिजिबल, क्योंकि मैं सुधरी नहीं थी ना, इसलिए वो मुझ पर एक और प्रस्ताव लिखवाते हैं, an incorrigible chatterbox. I handed it in. अब तो ये मेरे लिए आसान सी बात थी। Mister Kissing had nothing to complain about for two whole lessons. अगले दो चैप्टर्स तक मैं चुप रही और मिस्टर किसिंग को भी मुझसे कोई शिकायत नहीं रही। However, during the third lesson he had finally had enough. Anne Frank, as punishment for talking in the class, write an essay entitled Quack, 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 said Mistress Chatterbox. अब तो तुम बक्सों की रानी बन गई हो, चैटर बॉक्स की रानी बन गई हो, तो अब तुम ऐसे लिख के लाना, क्वैक क्वैक क्वैक, किस तरह से बत्तख की तरह टर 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 करती रहती हो मिस्टर चैटर बॉक्स। सारे बच्चे हंस रहे हैं जब उसको सजा मिल रही है। एक नंबर हंस रहा है, दो नंबर हंस रहा है, तीन नंबर हंस रहा है, और बेचारी एनी इतनी प्यारी भोली सी सूरत, आंखों में मस्ती, इतनी प्यारी बच्ची है, रुला दी मैथ के टीचर ने, मिस्टर किसिंग ने। क्यों? क्योंकि बार बार इसकी बोलने की आदत है और इसकी डांटने की आदत है। वो अपनी आदत से मजबूर है और ये अपनी आदत से मजबूर है। और द क्लास रोल्ड, पूरी क्लास जो है जोर जोर से हंसने लगी। I had to laugh too, मुझे भी हंसना पड़ा। I thought I would nearly, I had nearly exhausted my ingenuity on the topic of chatterbox. मुझे लगा कि चैटर बॉक्स पर जितना लिख सकती थी, तीन पेज पहले लिख दिए, फिर दोबारा ऐसे लिख दिया, अब मैं नया क्या लिखूं। It was time to come up with something else, something original, और कुछ नया लिखने का विचार मेरे मन में आया। My friend Saini, एक और सैनी फ्रेंड है, who has good, who is good at poetry.
जिसे कविताएँ भी लिखनी आती थी। आप में से कौन-कौन बच्चा है जिसे अच्छी कविताएँ लिखना आता है, जो तुकबंदी कर लेता है? बेटा पोइम लिखने में कुछ नहीं होता, पहली लाइन के अंत को दूसरी लाइन के अंत से मिलाना होता है। एक जैसी आवाज़ अगर आती है तो आप कविताएँ लिख देते हो। तो देखते हैं कि अब एनी फ्रैंक अपने तीसरे प्रस्ताव में क्या-क्या बातें प्रस्तावित करती है, क्या लिखती है, कैसे लिखती है। तो देखते हैं इस लेसन में आगे एनी फ्रैंक और उनके मैथ के टीचर का क्या एनकाउंटर भी हम एक तरह से कह सकते हैं, मुठभेड़ भी कह सकते हैं कि कक्षा में कैसे दो अलग-अलग तरह के व्यक्ति कैसे रह पाते हैं और कैसे कैसे कि एक बोले बिना नहीं रह सकती और एक को बोलना पसंद ही नहीं है। तो देखते हैं आगे क्या है। ऑफर्ड टू हेल्प, उस लड़की ने हेल्प की। Write the essay from beginning to end in verse. वो बोली ऐसे तो बहुत लिख लिए, अब की बार हम इस पर कविता लिखेंगे। चलो भाई कविता लिख लेते हैं, ये तो एक नया आइडिया होगा, प्रस्ताव के अंदर कविता। आपने देखा होगा बहुत सारे वक्ताएँ जब 15 अगस्त, 26 जनवरी या किसी भी फंक्शन पर आपने देखा होगा कि आपके स्कूल में टीचर तो बहुत सारे हैं, लेकिन ये दिन किसी और का होता है। कविताएँ सुनाएँगे, चार-चार पंक्तियों के शेर सुनाएँगे, कुछ किस्से सुनाएँगे और पूरे के पूरे मंच को प्रभावित कर देंगे। आप भी प्रभावित हुए बिना नहीं रह सकते। ये एक नैसर्गिक प्रतिभा होती है कि जिस तरह से एनी फ्रैंक प्रस्ताव लिख रही थी, एक लड़की उसकी दोस्त कविताएँ लिखती थी, वर्स होती है कविताएँ। तो Mister Keesing was trying to play a joke on me with his ridiculous subject. देखिए वैसे तो उनका जो सब्जेक्ट था, जो मैथमेटिक्स था, वो एक रिडिकुलस, बड़ा अजीब सा कष्ट देने वाला सब्जेक्ट होता है, लेकिन फिर भी ऐसा ही टीचर हो जाता है। लेकिन फिर भी उन्होंने एक जोक सुनाने की कोशिश की, but I would make sure the joke was on him. लेकिन मैं पहले ही आपको बता दूँ कि ये जोक उन्हीं के ऊपर था। I finished my poem and it was beautiful. It was about a mother duck and a father swan with three baby ducklings who were beaten to death by the father because they quacked too much. देखिए कितनी प्यारी कविता। उसने क्या किया, एक स्वैन है, एक हंस की तरह का जीव है, बर्ड है, उसकी शादी हो गई एक बत्तख से, मदर डक।
और उनके फिर तीन बच्चे हुए डकलिंग्स, एक बच्चा, दो बच्चे, तीन बच्चे। एक कविता भी बनाई है और बाई चांस ही हमारे मैथ के सर ने ही बनाई है कि एक बत्तख थी पानी में तैर रही थी। फिर एक और बत्तख आ जाती है, एक और एक हो गई दो। फिर वो कहते हैं दो बत्तख थी पानी में तैर रही थी, चोंच गई नीचे तो पूंछ गई ऊपर। जैसे ही अपनी चोंच तालाब के पानी में डालते हैं, चोंच गई नीचे तो पूंछ गई ऊपर, दो बत्तख थी पानी में तैर रही थी। फिर तीसरा बच्चा आ गया, तीन बत्तख थी पानी में तैर रही थी, चोंच गई नीचे तो पूंछ गई ऊपर, चोंच गई नीचे तो पूंछ गई ऊपर, तीन बत्तख थी पानी में तैर रही थी। लेकिन यहाँ बात पानी में तैरने की नहीं है, यहाँ बात है क्वैक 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 करने की। उन्होंने क्या कहा कि जो बेबी डकलिंग्स थी वो क्वैक क्वैक कर रही थी, ज़्यादा शोर कर रही थी और शोर उस स्वैन को पसंद नहीं था। वो अपने बच्चों को पीटने लगा और उनको मृत्यु तक पीटता रहा, जब तक पीटता रहा जब तक कि उसके तीनों बच्चे ना मर गए। क्यों? क्योंकि वो ज़्यादा बो-, बोलती थी, ज़्यादा क्वैक करती थी। Luckily Mister Keesing took the joke the right way. और मेरी किस्मत अच्छी थी कि मिस्टर किसिंग ने भी उस जोक को अच्छे तरीके से ले लिया। He read the poem to the class, उसने पूरी क्लास को ये पोइम सुनाई, एडिंग his own comments, और अपने कमेंट भी इस पर जोड़ दिए कि मैं इसके विषय में क्या कहना चाहता हूँ, and to several other classes as well, और उन्होंने बाकी भी कई क्लासेस में ये कविता सुनाई। Since then I have been allowed to talk, और उसके बाद टीचर ने मेरी प्रतिभा को देखकर, मेरी पोइम को देखकर, और जो मैंने उसमें जोक सुनाया था कि सर अगर मैं ज़्यादा क्वैक क्वैक करती हूँ, ज़्यादा क्यों क्यों करती हूँ, तो आप भी मुझे पीट पीट कर मार डालो। बच्चे की भावना अध्यापक समझ जाता है। ना केवल उस कक्षा में कविता सुनाता है, कई और कवि कक्षाओं में भी कविताएँ सुनाता है और फिर उसे बोलना भी अलाउ कर देता है। And have not been assigned any extra homework, और उसके बाद तो मुझे कभी सजा भी नहीं मिली, एक्स्ट्रा होमवर्क भी नहीं मिला। On the contrary Mister Keeping Keeping's always making jokes these days. और देखिए हमारे टीचर के व्यवहार में भी काफ़ी परिवर्तन आ गया और वो हमें अब भी जोक्स सुनाते हैं। Yours Annie, extracted from the diary of a young girl. और नीचे डायरी में लिखा हुआ था योर्स एनी, तुम्हारी एनी, एनी फ्रैंक, वो लड़की जो बचपन में ही अधिक यातनाओं और बीमारी के कारण मर गई। वो उसकी डायरी बच जाती है और उसका पिता अपनी बेटी की याद में किस तरह से डायरी पब्लिश कराता है, उसी डायरी में से एक एक्सट्रैक्ट है, एक टुकड़ा है from the diary of a young girl with slight adaptations और ये बिल्कुल हमारे मन को छू रहा है, बिल्कुल हमारे दिल को छू रहा है। आइए दो क्वेश्चन इसके कर लेते हैं, चार क्वेश्चन इसके कर लेते हैं। ओरल कॉम्प्रिहेंशन चेक है। Why was Mister Keesing annoyed with Annie? इसमें जो मुठभेड़ बताई गई है मिस्टर किसिंग और एनी की, तो क्यों दुखी थे? What did he ask, और उन्होंने क्या कहा? दुखी तो थे उसके ज़्यादा बोलने पर, और बोलने को इसमें खास बात कही गई, क्वैक क्वैक क्वैक, क्या बत्तख की तरह सारा दिन बकबक किए जाते हो। और काम दिया उनको एक्स्ट्रा होमवर्क कि राइट एन एसे ऑन, और एसे का टाइटल था chatter box, C H A double T E R, chatter box. Second question देखते हैं, how did Annie justify her being a chatter box in her essay? वो कैसे कहती है कि मैं ठीक हूँ? वो तो ठीक यही कहती है कि बच्चों का तो बोलने का जन्म सिद्ध अधिकार है, और मैं ही नहीं बोलती, मेरी माँ भी बोलती है, मुझे मेरी माँ से ये गुण मिला है, तो अगर कोई फॉल्ट है तो वो my mother का फॉल्ट है और मैं इसमें कुछ नहीं कर सकती। Do you think Mister Keesing was a strict teacher? ये क्वेश्चन थोड़ा सा सोचने पर मजबूर करेगा। क्या वो स्ट्रिक्ट टीचर था? ज़्यादा स्ट्रिक्ट तो नहीं था, पर उसे बोलना पसंद नहीं था, इसीलिए वो उसको एक्स्ट्रा वर्क देता है। लेकिन जैसे ही वो एक बहुत शानदार पोइम लिखकर अपनी बात को समझा जाती है, तो वही टीचर उसे बहुत प्यार भी करने लगता है, उसे कभी एक्स्ट्रा वर्क नहीं देता, और यहाँ तक कि उसे क्लास में बोलने की भी आज़ादी दे दी जाती है। और हर बच्चे को पूरी आज़ादी मिलनी चाहिए, हर बच्चा जीनियस है, हर बच्चे के अपने तौर तरीके होते हैं सीखने के, कक्षा कक्ष में हर बच्चे को पूरी आज़ादी मिलनी भी चाहिए। Question number four, what made Mister Keesing allow Annie to talk in the class? और ये हमने अभी डिस्कस किया। उनकी पोइम से प्रभावित होकर, इनकी प्रतिभा से प्रभावित होकर टीचर उन्हें कक्षा में बोलने की आज़ादी दे देते। तो this was all about a diary from Anne Frank, और बहुत अच्छी थी, बहुत मन को छूने वाली, हृदय स्पर्शी, मर्म स्पर्शी, बहुत बढ़िया कहानी। एंड I hope आप सभी को ये बहुत पसंद आई होगी। Write your comments in the comment box. उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। लाइक आप कर सकते हैं, सब्सक्राइब आप चैनल को कर सकते हैं, और आप कोई भी क्वेश्चन इसके बारे में हो तो हमें कमेंट करके लिख सकते हैं। अ, बने रहिए अपनी Angreji ki patshala में इसी तरह से आपके हर पाठ के बारे में, हर क्वेरी के बारे में डिस्कस किया जाएगा। ग्रामर के बारे में हमने डिस्कस किया है। चैनल को आप सब्सक्राइब करेंगे तो सारी की सारी वीडियोस जो स्पेशली कक्षा नौ से बारह के लिए बनाई गई हैं, आप उनमें से दसवीं की पिक करें और देखें और आराम से सुन भी सकते हैं, देख भी सकते हैं। Thank you, thank you very much.